मेरी टीम में एक लड़का है जिसका नाम है शौविक। वो एक दिन ट्रेन में ट्रैवल कर रहा था एंड उसने फ़ोन पे बात करते हुए किसी को सुना। वो कंप्लेन कर रहे थे, वो किसी सोल्यूशन को यूज़ करते हैं, उसका बहुत ज़्यादा ही कंप्लेन कर रहे थे और वो परेशान साउंड कर रहे थे। जैसे उसने सुना, उसको ये पता चल गया कि वो हमारे ही कॉम्पिटिटर को यूज़ कर रहे हैं। वो पर्सन किसी कंपनी के लॉजिस्टिक मैनेजर थे एंड इसने वो अपॉर्चुनिटी को बहुत अच्छे से संभाला एंड उससे बात कर लिया। उनसे बात करने के बाद उनसे डेमो बुक कर लिया एंड डेमो के बाद ट्रायल हुआ एंड ट्रायल के बाद कल हम लोगों ने वो डील क्लोज कर दी। अब मैं ये इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपने कॉम्पिटिटर को इन एंड आउट समझे। हम बहुत बार ये गलती कर देते हैं कि हम सिर्फ अपने पे फोकस करते हैं, बट सैस में ऐसा नहीं चलता है। जहाँ सैस एक बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव मार्केट है, वहाँ पे बहुत सारे लोग होते हैं, तो आपके अपने कॉम्पिटिटर को जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको ये समझना पड़ेगा कि उनमें क्या-क्या सोल्यूशंस है जो आपसे अच्छा है या आपसे खराब है, उनकी प्राइसिंग क्या है, क्या-क्या पेन एरियाज किसी कंपनी को फेस होती है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, जब आप ऐसे अपॉर्चुनिटी को देखें तो उन्हें बहुत अच्छे से ग्रैब करें। सौविक ने यही ट्रिक यूज किया, उसने अपने कॉम्पिटिटर के प्रॉब्लम को समझा एंड जैसे ही देखा कि हमारा जो क्लाइंट अभी ऑनबोर्ड हुआ है वो पेन में है, तो उसने अच्छी अपॉर्चुनिटी के साथ पिच किया। उसने कुछ और एड ऑन किए कि ये भी चीज़ आप ले सकते हैं एंड सेम कमर्शियल में ले सकते हैं या उससे कम कमर्शियल में ले सकते हैं एंड क्लाइंट को वो फ़ायदा ही था। क्लाइंट ने इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझ के हमारा ट्रायल लिया और जब उसे दिखा कि हमारा सोल्यूशन बेटर है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट उनको अच्छा सपोर्ट मिल रहा है, तो उन्होंने हमारे साथ जाना ज़्यादा अच्छा समझा। तो अगर आप अपने कॉम्पिटिटर को नहीं समझ रहे हैं तो आप बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी लूज कर रहे हैं, क्योंकि जहां भी आप जाएंगे वहां पे आपके कॉम्पिटिटर जरूर मिलेंगे। तो सिर्फ आपको अच्छा होना जरूरी नहीं है, आपको ये भी समझना पड़ेगा कि आपके कॉम्पिटिटर किस चीज़ में अच्छे नहीं है या किस चीज़ में अच्छे हैं, ताकि आप उसी हिसाब से अपने क्लाइंट के साथ बात कर सकें। आप किसी सोल्यूशन में लैक करें अपने कॉम्पिटिटर से, तो आप मेक श्योर करें कि उन चीज़ों से थोड़ा दूर हट के बात करें और उन चीज़ों को ज़्यादा आप दिखाएं जहाँ पे आप उनसे अच्छे हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट, सैस में सपोर्ट देना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे ही आपके कॉम्पिटिटर बड़े होने लगते हैं, वहाँ पे डिक्रीज होने लगता है सपोर्ट लेवल का, और ये एक बहुत बड़ा पेन एरिया है इंडिया में। इंडिया के लोग हमेशा ही सपोर्ट के लिए भागते हैं एंड उनको जहाँ पे ज़्यादा अच्छा सपोर्ट मिलता है वहीं पे वो जाते हैं। तो अगर आप अपने कॉम्पिटिटर के सपोर्ट सिस्टम को देखना चाहते हैं तो आप मेक श्योर करें कि उनके क्लाइंट से आप बात करें, आप थोड़ा सा पूछें, आप ये समझें कि कहाँ पे पेन एरियाज हैं, कहाँ पे पेन एरियाज नहीं है। हर बार सेल करने के लिए नहीं बात करें, आप कभी-कभी ये भी समझने के लिए बात करें कि क्या आप में कुछ ऐसी कमी है जो आपके कॉम्पिटिटर में अच्छा है। अगर आपके कॉम्पिटिटर में वो चीज़ अच्छी है तो प्लीज़ आप उस चीज़ को अडॉप्ट करें एंड अडॉप्ट करके ही आगे बढ़ें। अगर आप अभी भी अपने कॉम्पिटिटर पे ध्यान देना नहीं स्टार्ट किए हैं तो प्लीज़ एक ना एक ऐसा पर्सन जरूर लाइए अपने टीम में जो सिर्फ एंड सिर्फ आर एन डी कर सके एंड आपके कॉम्पिटिटर के बारे में जान सके एंड पहचान सके। जब भी आप अपने कॉम्पिटिटर के बारे में समझते हैं एंड समझने के बाद उस पर एक्शन लेते हैं तो ये मेक श्योर होता है कि आप आगे बढ़ रहे हैं। मैं अपने क्लाइंट्स को यही बोलता हूँ कि अगर आप किसी को ला सकते हैं कॉम्पिटिटर को तो प्लीज़ लेके आइए।
आप मुझे अपॉर्चुनिटी दीजिए कि मैं उनसे कम्पीट करूँ। अगर मैं उनसे अच्छा हूँ तो आप डेफिनेटली मेरे साथ बने रहेंगे, अगर मैं उनसे ख़राब हूँ तो डेफिनेटली आप हो सके मेरे से चले जाएँ या आप उनसे बोलें कि इम्प्रूव करने के लिए एंड मैं इम्प्रूव करूँगा, जो मेरे लिए फ़ायदा होगा, जो मुझे अच्छा लगेगा। तो जब भी कोई क्लाइंट बोलता है कि ऐसा तो नहीं है कि आप बेस्ट हैं, मैं बोलता हूँ ऐसा नहीं है कि मैं बेस्ट हूँ, पर मैं ये मेक श्योर ज़रूर कर सकता हूँ कि मैं जो बेस्ट कर रहा है उससे और अच्छा करने की कोशिश करता रहूँ। तो अपने कॉम्पिटिटर को अगर आप नहीं जान पा रहे हैं या नहीं समझ पा रहे हैं तो आप एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिस कर रहे हैं एंड आप इसे डेफिनेटली इग्नोर ना करें। कॉम्पिटिटर के बारे में जानने के दो तीन तरीके हैं। एक तो आप क्लाइंट से बात कर सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं। दूसरा, आप इंटरनेट देख सकते हैं, उनके एम्प्लॉयज़ कैसे बात कर रहे हैं, किस तरीके से कर रहे हैं, क्या चल रहा होता है, उनकी प्राइसिंग क्या होती है, उनका सोल्यूशन क्या क्या है। मोस्ट ऑफ द कंपनीज अपने सॉल्यूशंस के बारे में वेबसाइट पे मेंशन कर देती है, तो आप उनके वेबसाइट पे जाके उन सोल्यूशन के बारे में पढ़ें, वो क्या क्या सोल्यूशन दे रहे हैं, क्या क्या सोल्यूशन नहीं दे रहे हैं। कभी कभी प्राइसिंग में मेंशन किया हुआ रहता है, तो आप उस प्राइसिंग के बारे में भी देखें एंड प्राइसिंग को भी आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। हमेशा ध्यान रखें कि क्लाइंट जब भी किसी कॉम्पिटिटर का नाम ले तो आप अपने कॉम्पिटिटर के बारे में गलत बातें यूज़ ना करें या गलत तरीके से उनको प्रेजेंट ना करें, बल्कि उस रिस्पेक्ट में आप अपने आप को अच्छा दिखाएं एंड आप बताएं कि आप उनसे कैसे बेटर है। इंस्टेड ऑफ डिफेमिंग देम आप अपने आप को अच्छे तरीके से प्रेजेंट करें कि आप क्यों अपने क्लाइंट के लिए बेटर ऑप्शन है उस कॉम्पिटिटर से। तो अगर आपको SaaS को क्रैक करना है एंड कंपनी को बड़ा करना है तो अपने कॉम्पिटिटर को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। इसी तरीके के वीडियो के लिए आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अगर कुछ और जानना है तो आप कमेंट में जाकर जरूर मेंशन करें। मैंने कुछ लिंक्स दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, वो चेक करना ना भूलें। और हाँ, कोर्स लाइव है, Webinar भी होने वाला है, तो इन सारी चीज़ों को आप जरूर चेकआउट कर सकते हैं।